आए गाई्स वोलकम बैक तो स्ट लीज 22.00 गाईस आज हम लोग देखने वाले हैं स्टबण़र्ज आयरों से 12 विडियो कैमरे में रिकॉर्ड होने वाली हर एक वीडियो नकली नहीं होतीर innovation video तो काई सारी आज हम लोग mysterious videos की compilation देखने वाले हैं इस video में ठीक है और मतलब होता है कभी कभी ऐसी होती है कुछ videos scripted होती है कुछ videos मतलब नकली होती है editing की होती है और कुछ video genuine होती है मतलब mysterious तरीके से वो दो जाती है camera में ठीक है और हम में पता भी नहीं चलता कि वह चीज असली है या नकली है यह कहां से कैसे setup की गई है तो start करते हैं यह वीडियो और देखते हैं इस वीडियो को उसके बाद में इसके बारे में बात करेंगे इसकी original link आपको description में मिल जाएगी okay start करते हैं वीडिय गया है लेकिन ऐसे किसे और गटना है आज भी कही न कहीं होते रहती है जो आज की इस technology के जमाने में किसी न किसी camera में record हो जाते है लेकिन यह किस तरह मुम्किन हो सकता है यह एक सवाल है आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे कुछ अजीबों गरीब और रहसे में वीडिय अब जो वीडियो आप देखने वाले है उसे देखने के बाद आप किसी भी वाश बेसिन के पास हाथ दोने जाने से डरेंगे इस वीडियो में बेसिन में पानी का सिंखोल है जिसमें कोई अजीब से हाथ जैसा जीव बार बाहर आता दिखाए देता है यह किसी इंसान का है बच्चे का या किसी और जीव का ये नहीं पता ये देखने में काफी डराूना लगता है डराूना दो बहुत रिल्स और शौट्स बनाना आचकल बहुत ट्रेंड में है हर कोई घर पर मॉल में या फिर रास्ते पर रिल्स बनाते रहते है लेकिनाब जो रील आप देखने वाले है वो अपने आप में ही काफी रहसम ही है इस वीडियो को ध्यान से देखना दोस्तो इस रील में ये लड़का पफॉर्म कर रहा है और गौर से देखने पर आपको पिछे रेड ड्रेस में एक लड़की चलती हुई दिखाई देती है जो एकदम से देखते ही देखते गायब हो जाती है ओ भाई कई बार देखने पर भी पता नहीं चलता कि वो लड़की कहा गई या किस तरह गायब हो गई आपको इस वीडियो के बारे में क्या लगता है हम नीचे कमेंट करके बताए फिशिंग करने आये हुए एक मचवारे ने ये वीडियो रेकॉर्ड की जिसमें कोई जीव मगरमच के जैसा दिखाई देता है जो पानी के उपर सर निकालते हुए दिखाई देता है लेकिन इसकी शकर काफी अलग और अजीब थी तो क्या ये मगरमच था क्या फिर कुछ और जीव कोई और जीव है वैसे कह भी नहीं सकते नेचर में कॉन कॉन से प्राणी है जो स्टोर में होने वाली अजीब गरिब घटनाओं की वज़े से सामने आई है इस स्टोर के मालिक का कहना था कि जब वो हर सुबह स्टोर में आता था तो स्टोर की चीज़े विक्रे भी पड़ी होती थी स्टोर के मालिक को इस मामले में सबसे पहले चोरों का शक हुआ ये देखने के लिए उसने अपने स्टोर की सिसरी वी फूटेज चेक की जिसमें कुछ और ही सच सामने आया रात को धाई बजे के करीब स्टोर में एक जग़ा पर कुछ फूर्ट्स अपने आप नीचे गिरते वह दिखाए दिये इसमें ये हो सकता है कि ये किसी और वजे से या फिर चुहे वगरा की वजे से नीचे गिरे हो लेकिन इसी समय स्टोर में दूसरी जग़ा ट्रॉली बास्केट अपने आप हिलने लगे और साथी दर्वाजे भी अपने आप जोर जोर से हिलने लगे जबकि वहाँ कोई दिकाई नहीं दे रहा था अब इस मामले में किसी को भी कोई जानकारी नहीं थी कि ये कैसे हुआ तिकिन इसने सभी के मन में स्टोर को लेकर एक डर डाल दिया सिंगापूर के एक मॉल में एक आदमी वहाँ के टॉयलेट में गया जा उसे कुछ अजीब सी आवाजे सुनाई दे रहे थी और उसे ऐसा लगा कि वहाँ कोई है उसने फॉरण ही अपने मोबैल से वीडियो रेकॉर्ड करना शुरू किया और उसने सारे टॉयलेट्स चेक किये कि कोई अंदर छुपकर उसे डरा तो नहीं रहा सब्सक्राइब करने के बाद उसने देखा कि उसे एक टॉयलेट में किसी आदमी के जूते दिखाए दिये उसे लगा यही वह आदमी है जो उसे डराने की कोशिश कर रहा था वो फोरण उसी के साथ वाले टॉयलेट में गया और उपर से देखने लगा कि अंदर कौन है जो उसे डराने की कोशिश कर रहा था लेकिन उपर से देखने पर उस टॉयलेट में कोई नहीं था ये देखकर वो डर गया और नीचे उतर ही रहा था तभी उसे सव्यत कपड़े में उसके पीछे हवा में कोई भूद जैसा दिखाए दिया वो कौन या क्या था उसे नहीं पता वो बस वहाँ से अपनी जान बचा कर भाग कड़ा हुआ कई बार इसी तरह की कई गटनाय सामने आती है दिन में क्या हो रहा है वो समझ नहीं आता और ऐसा कुछ दिखाई देता है जो इंसानोंने पहले कभी नहीं देखा होता इस वीडियो में एक गर का बैक्यार्ड और स्वीमिंग पूल दिखाई देता है और अभी तक इस वीडियो में ऐसी कोई अजीब सी बात दिखाई नहीं दे रही ये कोई एलियन था या कोई बूत या कोई ऐसा जीव जिसके बारे में अभी तक इंसानों को नहीं पता एक कपल को अपने कमरे में कुछ आवाजे सुनाई देने लगी जिसे देखने के लिए जब उन्होंने देखा तो लड़के को उनके बेडरूम का कबर्ड खुलावा मिला जिसमें से एक जैकेट बाहर गिरा हुआ था इस आदमी ने कबर्ड चेक किया और जैकेट उसमें वापस रख दिया और दूसरे दर्वाजे भी चेक किये कि कही कोई है या फिर नहीं सब दर्वाजे चेक करके वापस जाने पर अचनक से एक दर्वाजा खुला और कोई डरावने शकर का कोई जीव बाहर आया और वापस अंदर चला गया यहाँ पर तो यह इंसान जैसा ही लग रहा था भाई को डराने के लिए हो में भी यह वीडियो असली है या प्लैंड यह तो नहीं पता लेकिन अगर यह वीडियो प्लैंड नहीं है तो उस कपल को वो घर फॉरण ही छोड़ देना चाहिए एलियंस के होने या नहोने पर कोई भी दावा नहीं किया जा सकता लेकिन आप इस वीडियो को देखने के बाद क्या कहेंगे यह छोटे से कत का कोई जीव है जो बहुती अजीब तरीके से चार पेरों पर चलते हुए आता है दीवार पर गुस्से में अपने पंजे मार कर इदर उदर देखता है और वहाँ से निकल जाता है इसे जूम करके देखने पर भी यह किसी इंसान है जानवर के तरह नहीं दिखता यह कोई और जीव है या क्या है आपको क्या लगता है हमें नीचे कमेंट में बताए यह लड़की अपने घर के बेस्मेंट में कुछ काम क कर रहे थी उसके साध कुछ ऐसा हुआ जो आपके होश उड़ा देगा अपना काम कर्टे हुए अचानक उस कोई उसका पैर पकड़ कर खी ले गया वीडियो में ऐसा दिखाए नहीं देता है कि जैसे कोई उसे खीच रहा हो लेकिन उसे खीच ते हुए कोई दिखाए नहीं लेकिन वहाँ कोई नहीं था लेकिन चुकि ये गटना कैमरे में क्याद हो गई थी इसलिए ये गटना सब के सामने आई जिसका जवाब किसी के भी पास नहीं है ऐसा कहा जाता है कि इंसानों और जानवरों के इलावा भी कई ऐसा जीव है जो पृत्वी पर रहते है लेकिन उनके बारे में किसी को ज़्यादा कुछ पता नहीं है इस तरह के कई अलग-अलग वीडियोस है जो सामने आते है इनमें से ये एक भी है एक पुराने खंडर में घुमने गए कुछ दोस्तों ने इस वीडियो को रेकॉर्ड किया जिसमें एक अजीब सा जीव आप देख सकते है ये क्या है ये बात अंजान है इन दोस्तों को भी इसके बारे में बाद में वीडियो देखने पर मालूम पड़ा और पागल है कि उसके पास जाकर वीडियो बना रहे है भाई तुम्हें अपनी जान की नहीं पड़ी है क्या तो गैज आज की इस वीडियो में बस इतना ही आपको इस वीडियो में से कौन सी वीडियो क्लिप ने सबसे ज़्यादा चौंका कर रख दिया हम नीचे कमेंट करके जरूर बताए और यार वीडियो को शेर करके चैनल को भी सबस्क्राइब कर दे वे यार मतलब चौक आया तो क्या मुझे तो डरा दिया सच बताओ तो मतलब वो जो घर वाली वीडियो थी जो कबर्ड वाली की जैकेट गिरी पड़ी थी और वहां से कोई जहां करा था तो वो वाली वीडियो तो कम्प्लीटली मुझे प्लैंड ही लग रही थी ठीक है कि किसी ने प्रैंक किया है ना लेकिन बाकी जो वीडियो थी उनके बारे में कैसे चल रहा था यार कोई बच्चा भी अगर होता तब भी वो वो पानी पर कैसे चल सकता था भी उस पे स्विमिंग पूल के पानी पर है ना और वो जो लड़की का पैर खीच कर ले गया में भी एडिटिंग हो सकती है जो भी पैर खीच रहा हो उसको गायब कर दिया गया हो शायद में भी वो एडिटिंग हो सकती है लेकिन कई बार ऐसी चीज़े यार होती है और मैं परसनली विताओं कि मैंने ऐसे म्यूजियम के बारे में सुना है जहां कई सारी ऐसी चीज़े रखी हुई है जिनके बारे में हम लोग ये सोचते हैं हम लोग लाजिक लगाते रह जाते हैं कि हां इनके पीछे कोई ना कोई लाजिक होगा कुछ ना कुछ होगा लेकिन वो होता नहीं है वो कुछ मतलब अलगी होता है हो सकता है कुछ कोई चीज हो और वो जो पानी में एक मगरमच जैसा जीव जो दिखाता मतलब अभी भी बहुत सारे ऐसे जीव हैं जिनके बारे में हमें पता नहीं है क्योंकि Amazon forest जो है Amazon की नदियां जो है Amazon नदी जो है वो भी अभी कई सारे रहस्यों से भरी पड़ी है तो हमें नहीं पता नेचर ने हमारे लिए क्या सप्राइज प्लान कर रखा है अगर आपको रियक्शन पसंद आया हो और यह वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और शेयर ज़रूर करना और आप लोगों की क्या राय है प्लीज कॉमें सेक्शन में ज़रूर बताना और आपके साथ कभी ऐसा कुछ हुआ है या नहीं हुआ है यह भी मुझे कॉमें सेक्शन में ज़रूर बताईएगा मैं मिलूँगे नेक्स वीडियो में बाबाई